जैसा कि अभी स्ट्रॉबेरी का सीज़न चल रहा है और मेरे यहाँ भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉबेरी आ रही थी तो कल मैं मार्केट से लेकर आई तो देखिए कितनी अच्छी स्ट्रॉबेरी आई है। आज हम बनाने वाले हैं इन्हीं स्ट्रॉबेरी से strawberry milkshake, जो कि पीने में बहुत ज़्यादा tasty लगता है और बच्चों को, बड़ों को, सबको ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं strawberry milkshake, जिसके लिए सबसे पहले इनकी पूरी लीफ निकाल देंगे और फिर हमें स्ट्रॉबेरी को रफली चॉप करना है। स्ट्रॉबेरी चॉप करते वक्त उनका ऊपर का जो थोड़ा सा ग्रीन पार्ट रहता है वो निकाल दें, उससे स्ट्रॉबेरी शेक में ना खटास आ जाती है थोड़ी सी। और मैं एक ज़रूरी बात तो बताना भूल ही गई, स्ट्रॉबेरी को चॉप करने के पहले आप उन्हें साफ़ पानी से दो बार अच्छे से धो के रख लें, उसके बाद ही आप स्ट्रॉबेरी को यूज़ करें। strawberry milkshake बनाने में जो इसकी एक सबसे अच्छी बात होती है और जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है वो ये है कि ना तो स्ट्रॉबेरी को छीलना पड़ता है और ना ही इनको बहुत ज़्यादा चॉप करना पड़ता है, इसीलिए स्ट्रॉबेरी शेक बनाना बहुत ज़्यादा आसान होता है और बच्चे जब चाहें हम उन्हें तब ये स्ट्रॉबेरी शेक बना के दे सकते हैं। तो देखिए मैंने पूरी स्ट्रॉबेरी को चॉप कर लिया है। अब हम सारी स्ट्रॉबेरी को मिक्सी के जार में डालेंगे। साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ two tablespoon vanilla ice cream. आपके पास में स्ट्रॉबेरी की आइसक्रीम हो तो आप स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम भी डाल सकते हैं। आज मेरे पास में वेनिला आइसक्रीम रखी हुई थी तो मैंने वही डाल दी है। साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ टू टेबल स्पून शुगर, शक्कर। शक्कर की क्वांटिटी थोड़ी कम ही रखें क्योंकि स्ट्रॉबेरी भी थोड़ी मीठी ही है। और मैं ये दो ग्लास milkshake बना रही हूँ तो यहाँ पर मैंने डेढ़ ग्लास दूध लिया है। अमूल फुल फैट क्रीम वाला दूध लिया है मैंने यहाँ पर। अब हमें इसको मिक्सी में ग्राइंड करना है।
तो
देखिए शेक को मैंने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है और ग्राइंड करते वक्त याद रखें कि हमें इसे पूरी तरह से ग्राइंड नहीं करना है। थोड़े बहुत इसके पार्ट रह जाएँगे ना अगर स्ट्रॉबेरी के, तो वो जब मुँह में आते हैं ना तो वो बहुत अच्छे लगते हैं। और मेरे milkshake में भी छोटे-छोटे थोड़े-थोड़े पार्ट मैंने छोड़े हुए हैं। तो चलिए हम milkshake को सर्व करते हैं। strawberry milkshake को सर्व करते वक्त अगर आप चाहें तो ग्लास में नीचे थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी का पल्प आप रख सकते हैं। मैंने अभी नहीं रखा है, मैं प्लेन ही स्ट्रॉबेरी शेक सर्व कर रही हूँ। बस ऊपर से थोड़ा सा आइसक्रीम से इसको डेकोरेट करूँगी। तो देखिए मैंने ग्लास में milkshake को सर्व कर दिया है। एक गिलास में milkshake थोड़ा सा कम रह गया है क्योंकि ग्लास बहुत ज़्यादा बड़ा है। ऊपर से हम डालेंगे थोड़ी सी आइसक्रीम। milkshake को आप जैसे चाहें वैसे डेकोरेट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक स्ट्रॉबेरी ली है और मैं उसको छोटे-छोटे पीसेस में कट करके ऊपर से डाल रही हूँ, जिससे वो देखने में बहुत ज़्यादा अच्छे लगेंगे। तो देखिए हमारा strawberry milkshake अभी रेडी ही हुआ था और मेरा छोटा बेटा आया और एक गिलास उठा कर ही ले गया और बोला मम्मा ये बहुत ज़्यादा tasty बना है। तो फ्रेंड्स अगर आपने भी आज तक कभी भी इस तरह से strawberry milkshake नहीं बनाया है तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये पीने में बहुत ज़्यादा tasty लगता है और हेल्दी भी रहता है और इससे जो बच्चे दूध नहीं पीते वो भी पी सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको हमारी आज की strawberry milkshake की रेसिपी कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट भी ज़रूर करें। ऐसी ही नई नई वीडियो मैं मेरे चैनल पर लेकर आती रहती हूँ, जिसके लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। तो कल मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद दोस्तों।